नाम Rakesh Nandi, मैं फाइनेंशियल कंसल्टेंट और बिजनेस कोच हूं। अभी तक की मेरी moratorium 2.0 की सीरीज चल रही है, जिसमें मैंने हर एक बैंक में आप अलग अलग कैसे अप्लाई कर सकते हैं ईएमआई के लिए उसके बारे में बताया था। पिछला वीडियो था मेरा एसबीआई के रिगार्डिंग, एसबीआई के लिए आप moratorium का कैसे लाभ उठा सकते हो बताया था। अगर आपने अभी तक ये वीडियो नहीं देखा तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इसके बारे में आप देख सकते हैं। आज के वीडियो में दोस्तों मैं कवर करूंगा HDFC का emi moratorium का आप कैसे लाभ उठा सकते हो और क्रेडिट कार्ड के लिए भी moratorium पीरियड है वो आपको कैसे मिल सकता है। तो शुरू करता हूं दोस्तों आज का वीडियो। देखिए, HDFC का moratorium पीरियड 2.0 है वो 1.0 से बिल्कुल अलग है। इसमें HDFC ने ऑफिशियली ये अनाउंस कर दिया है कि अगर आपको ये दूसरे moratorium पीरियड का फायदा लेना है तो आपको अलग से उसके लिए अप्लाई करना होगा। ये एप्लीकेशन करने के लिए आज 1 जून से HDFC की ऑफिशियल वेबसाइट पे उसकी लिंक रख दी गई है। जब भी आप लिंक पे क्लिक करेंगे आपका लोन अकाउंट नंबर है वो आपको रेडी रखना है, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो दोनों चीज आपको रेडी रखना है। आपको ऑप्शन होगा आपको moratorium का लाभ लेना है यस और नो में। अगर आप यस करते हैं तो आपको कितने महीने के लिए इसका लाभ लेना है, 1 महीने के लिए, 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, ये सभी चीजें आपको मेंशन करनी होगी। अगर आपका मान लीजिए किसी रीजन से ईएमआई डिडक्ट हो जाता है तो इसका भी इसके अंदर प्रावधान दिया गया है, आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसका मैं कस्टमर केयर नंबर है वो उस लिंक है डिस्क्रिप्शन में रखने वाला हूं। आप कस्टमर केयर के अंदर डायल करके सारी इंस्ट्रक्शंस है वो फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आपका या 5 दिन में या 10 दिन में आपका रिफंड है वो भी वापस आपको मिल सकता है, जो भी आपका ईएमआई डिडक्ट हो चुका है वो। तीसरा ऑप्शन, अगर इसके अलावा भी आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो आप एक मेल में या रिटर्न एप्लीकेशन के थ्रू आप इसका एप्लीकेशन आप अप्लाई कर सकते हैं moratorium के लिए। और अगर आप मेल के थ्रू करते हैं तो इसका मेल आईडी है loansupport@hdfc.com। इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक रखने वाला हूं। आपको रिटर्न में एप्लीकेशन देनी है, इसके अंदर खास आपको लोन अकाउंट नंबर और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है ये आपको अंदर मेंशन करना है। तो ये बात थी लोन के रिगार्डिंग। क्रेडिट कार्ड के लिए अगर मैं बात करूं तो क्रेडिट कार्ड के अंदर अगर आपका बिल अमाउंट है वो ड्यू डेट आ जाती है, अगर आप ये ड्यू डेट नहीं भरते इसके लिए आपको स्पेशल कोई आपको प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है। अगर आप ये ड्यू डेट मिस कर जाते हैं तो ऑटोमेटिकली ही आपका क्रेडिट कार्ड का जो बिल है वो ईएमआई के moratorium में कंसिडर किया जाएगा। हाँ, लेकिन इसके अंदर जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो एज पर एप्लीकेबल ही लगने वाला है। ईएमआई के moratorium में भी सेम होने वाला है, उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो एज पर एप्लीकेबल जो रेगुलर लग रहा है वो ही रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका लागू होगा यहाँ पे भी। तो ये बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों कि आपका अगर moratorium पीरियड में आपने अगर अप्लाई नहीं किया तो स्पेसिफिकली आपको अप्लाई करना होगा ईएमआई के लिए, क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। और अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो हो सकता है कि आपका ईएमआई बाउंस है और एक्स्ट्रा चार्जेस है वो भी आपको देने होंगे। तीसरा एक होता है स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस का।
आपने अपने EMI का बिल पेमेंट है वो आपके किसी दूसरे अकाउंट से आप कर रहे हो तो हर महीने की पर्टिकुलर डेट को है वो आपका बिल है वो रेज हो जाता है। तो इसके लिए भी आपको स्पेशल एप्लीकेशन देनी होगी, वरना आपका बिल है वो आपका डायरेक्ट डिडक्ट हो जाएगा और बाउंसेस चार्जेस है, बाउंस के जो चार्ज है वो आपको बेयर करने होंगे। तो दोस्तों अभी तक का मैंने ये जो आपको प्रोसेस बताओ HDFC के बारे में बताया था। अगर आपका EMI deduct हो चुका है तो 5 से 10 दिन के अंदर आपको रिफंड भी मिल सकता है इसी प्रोसेस को फॉलो करके। मैंने सारे डिस्क्रिप्शन है वो मैंने लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो EMI के HDFC की EMI की सारी प्रोसेस है वो अभी तक मैंने आपको बता दी। अगर आपको इसके अलावा भी कोई बैंक के रिगार्डिंग में आपको जानकारी लेनी है तो कमेंट बॉक्स के अंदर इसकी इन्फॉर्मेशन मुझे दीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा कि पूरी आपकी क्वेरी है वो सॉर्ट आउट कर पाऊँ। अभी तक के लिए पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाले नई इन्फॉर्मेशन के बारे में नई नई नोटिफिकेशन मिलते रहे और आपको अपडेशन मिलते रहे। अभी तक तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.